वेलकम फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके channel job placement mukesh kumar में। जॉब प्लेसमेंट चैनल एकमात्र ऐसा चैनल है जो अतिथि शिक्षक एवं अतिथि विद्वान के संबंध में सबसे पहले जानकारी देने का प्रयास करता है। तो फ्रेंड, आप सबसे पहले जानकारी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा दें जिससे आपको पल पल की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड, आज बात करते हैं अतिथि विद्वान के संबंध में, जो कि फ्रेंड आप देख रहे हो विगत दिनों से यानी लगभग दो महीने होने वाले हैं जिनके अनशन पर, आंदोलन पर अतिथि विद्वान बैठे हैं। नियमितीकरण के संबंध में फ्रेंड उन्होंने उग्र आंदोलन दिया है, लेकिन अतिथि विद्वानों के नियमितीकरण के संबंध में उच्च शिक्षा विभाग ने ना तो कोई सही तरीके से जानकारी दी है और ना ही फ्रेंड इनका निराकरण किया है। लेकिन अतिथि विद्वान अभी भी डटे हुए हैं। शाहजहानी पार्क से मैं आपको स्पेशल रिपोर्ट बताने वाला हूं, जो कि फ्रेंड डीबी स्टार की न्यूज है। राज्यपाल को अतिथि विद्वानों ने पत्र लिखा है, कहा है हम अंगदान करने वाले हैं, आप यदि हमारी मांगें पूरी नहीं करेंगे तो सीधा चलते हैं फ्रेंड और देखते हैं जो अतिथि शिक्षकों के संबंध में डीबी स्टार की न्यूज है, तो सीधा चलते हैं और देखते हैं। फ्रेंड, आप स्क्रीन पर देख रहे हो एजुकेशन पोर्टल की रिपोर्ट है, भोपाल का प्रकाशन है, जिसमें आप देख रहे हो अतिथि विद्वानों ने एक बार अपनी मांगों को लेकर अन्य प्रकार का आंदोलन जारी रखा है, जिसमें आप देख रहे हो उन्होंने इस बार अपनी मांग मनवाने के लिए शासन को यानी राज्यपाल को पत्र लिखा है, जिसमें कहा है कि हमारी यदि मांगें पूरी नहीं की गई तो हम अब अंग बेचने की अनुमति राज्यपाल से ले रहे हैं। जिसमें शाहजहानी पार्क में चल रहे अतिथि विद्वानों के आंदोलन को लगभग फ्रेंड चौवन यानी 54 दिन होने वाले हैं, लेकिन प्रदेश सरकार ने अब तक उनकी सुध नहीं ली है, ना ही अतिथि विद्वानों का नियमितीकरण किया है। जिसमें संघर्ष मोर्चा संयोजक डॉक्टर देशराज सिंह ने बताया है कि सभी अतिथि विद्वान प्रदेश सरकार और शिक्षा विभाग द्वारा थोपी जा रही भेदभाव पूर्ण नीति से भ्रमित होकर चॉइस फीलिंग प्रक्रिया का विरोध करते आ रहे हैं, लेकिन फ्रेंड शासन ने इनकी मांगें नहीं मानी है। जिसमें मोर्चा के प्रवक्ता डॉक्टर मंसूरी अली ने कहा है कि सरकार ने अब तक चुनाव के पूर्व किया हुआ अपना वादा नहीं निभाया है, नियमितीकरण का वचन दिया था। इसके साथ साथ लगभग आठ मार्च से उच्च शिक्षा विभाग ने बिना किसी कारण से अतिथि विद्वानों का मानदेय रोक दिया है, ना ही फ्रेंड उनका मानदेय दिया जा रहा है। इसी कारण से फ्रेंड अतिथि विद्वानों के साथ साथ अतिथि शिक्षकों की यही समस्या है, जो कि फ्रेंड शाहजहां पार्क में वो भी फ्रेंड लगभग अड़तीस दिनों से डटे हुए हैं। इसी कारण से व्यक्तिगत अतिथि विद्वानों ने राज्यपाल लालजी टंडन को पत्र लिखकर अपने अंग तक बेचने की अनुमति मांग ली है। कहा है कि यदि हमारी मांगें जल्द से जल्द पूरी नहीं की जाएंगी तो हम इसी प्रकार से अपने आंदोलन जारी रखेंगे, हम मरने तक के लिए भी तैयार हैं। तो फ्रेंड, राज्यपाल को पत्र लिखा है। फ्रेंड, मैं भी अतिथि विद्वान के साथ हूँ, जो भी होगा डीबी स्टार उनके साथ रहेगा, जॉब प्लेसमेंट चैनल हमेशा उनका साथ देगा। तो फ्रेंड, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिसके लिए धन्यवाद।